आपके हाथ में मिलेगा, है ना, जब आपका पेपर आपके हाथ में होगा तो आपको सबसे पहले क्या फीलिंग आएगी कि आपके, आपको जो क्वेश्चन है ना वो आपको ऐसा लगेगा कि बिल्कुल जल्दी से सॉल्व हो जाएगा और हमारा क्वेश्चन देखा हुआ है। तो मैं आपको बोल रहा हूं इसमें आपको अवॉइड करना है सिली मिस्टेक्स, आपको सिली मिस्टेक्स को अवॉइड करना है बच्चों। ये आपको ऐसी ऐसी चीजें हैं जहां पे आपको कुछ चीजें जल्दबाजी में गलती हो जाती हैं, सिली मिस्टेक्स को आपको अवॉइड करना है। तो अवॉइड करिए पहले वाले क्वेश्चन में जो देख के लग रहा है कि आपको बहुत आसान क्वेश्चन है, तो अवॉइड करिए सिली मिस्टेक। जल्दी से आ जाइए। चलो बेटा, तो ये वाला क्वेश्चन बहुत अलर्ट होके सॉल्व करेंगे, ट्राई करना पड़ेगा, थोड़ा सा टफ है, इसको हम बिल्कुल होल्ड पे कर देंगे। मैंने बताया कि जरूरी नहीं है कि मैं इस लाइन को तीसरे नंबर पे भी रख सकता था। आपको यहां पे क्या करना होगा, थ्योरेटिकल क्वेश्चंस जो हैं जिनको बिल्कुल आसान है, सबसे पहले ये वाला अटेम्प्ट करेंगे, फिर ये वाला अटेम्प्ट करेंगे, फिर तीसरे नंबर पे इसको अटेम्प्ट करेंगे और चौथे नंबर पे एग्जामिनर की प्लानिंग है कि आपके, आपके ऐसी प्लानिंग हो सकती है कि आपको दो तीन क्वेश्चन में बिल्कुल फंसा के रखे और आप भी उसमें अपना टाइम बर्बाद करते रहें और उनका मकसद सॉल्व हो जाए। तो कतई इन तरह के क्वेश्चन में आपको बिल्कुल भी नहीं जाना है। तो हम लोग सबसे पहले।